नमस्कार दोस्तों, मैं V Chaturvedi Pathfinder education YouTube channel पर आप सभी मित्रों का स्वागत करता हूँ। मित्रों, सूचना शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि यदि आप हमारे चैनल पर प्रथम बार हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें तथा चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन भी दबा लें, जिससे कि आने वाली जो शिक्षा जगत की महत्वपूर्ण सूचनाएँ हैं वो आपको यथासंभव शीघ्र प्राप्त हो सकें। जैसा कि मित्रों आप थंबनेल में देख पा रहे हैं, 17 नवंबर की जो महत्वपूर्ण अपडेट है वह कुछ इस प्रकार है। पहली सूचना आपकी आ रही है टीजीटी पीजीटी 2020 से संबंधित। दो दिन के बाद खुली आवेदन की वेबसाइट। आपको पता है अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में प्रशिक्षित स्नातक यानी टीजीटी और प्रवक्ता यानी पीजीटी 2020 की भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया चालू है, जिसमें वेबसाइट जो है दो दिन बंद रही। दो दिन बाद वेबसाइट सोमवार को दोबारा चालू हो गई है। तेरह नवंबर को तकनीकी कारणों से एनआईसी की तरफ से यह सूचना दी गई थी कि वेबसाइट बंद हो गई है और अब सूचना प्राप्त हो रही है साइट्स पे कि वेबसाइट फिर से शुरू कर दी गई। अगली सूचना मित्रों आ रही है सीटेट की तरफ से। सीटेट ने एक नोटिस जारी करके यह आदेश दिया है कि जो भी अभ्यर्थी अभी भी अपने सेंटर में बदलाव करना चाहते हैं वह 26 नवंबर तक अभी भी अपने सेंटर का बदलाव कर सकते हैं। कुछ नए सेंटर भी अभी जोड़ दिए गए हैं। अगली सूचना निकल के आ रही है मित्रों, पाठ्यक्रम समान पर अर्हता में अंतर। यह माध्यमिक शिक्षा चयन आयोग और उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से निकलने वाली जो एल टी ग्रेड और टीजीटी या पीजीटी की जो भर्तियां हैं उनमें कला से विषय जो है उससे संबंधित करके यह सूचना प्राप्त हो रही है। कला विषय की जो अर्हताएं हैं वो माध्यमिक शिक्षा चयन बोर्ड तथा उत्तर प्रदेश लोक सेवा चयन बोर्ड दोनों में अलग-अलग है। दोनों की अर्हताओं को लेकर के काफ़ी विवाद पैदा हो गया है। विवाद इतना गहरा होता जा रहा है कि यह विवाद अब कोर्ट का रास्ता भी देख ले रहा है, यानी कोर्ट भी पहुंच रहा है। यानी यह मामला अब जो है कोर्ट में उठाया जा रहा है कि आखिर पोस्ट समान है तो दोनों आयोगों से होने वाली भर्तियों में जो अर्हता है उनमें इतना बड़ा अंतर कैसे हो सकता है। तो यह एक सोचने की विषय है। आयोग को इस पर विचार करना चाहिए कि जो अर्हता है वो समान रखी जाए, विद्यार्थी क्या-क्या कार्य करेंगे, कौन-कौन सी डिग्रियां प्राप्त करेंगे। अगली सूचना निकल के आ रही है, छात्रों को बजट में मिल सकता है स्मार्टफोन या लैपटॉप का तोहफा।
जैसा कि मित्रों आप सभी जानते हैं कि कोरोना काल में बच्चों को ऑनलाइन शिक्षा दी जाने लगी, ऑनलाइन बच्चों को पढ़ाई करनी पड़ी। तो ऐसे बच्चे जिनको कि ऑनलाइन के लिए मोबाइल या स्मार्टफोन कह लें, लैपटॉप, ये सारी सुविधाएँ जो है उपलब्ध नहीं थी, उनको पढ़ने में काफ़ी समस्याएँ आई। उसी को ध्यान रखते हुए यह सूचना आपको प्राप्त हो रही है कि जो नया बजट है उसमें लगभग संसाधन विहीन छात्रों में से करीब चौवालीस फीसदी छात्रों को यह सुविधा उपलब्ध हो सकती है। अर्थात ऐसे छात्र जो संसाधन विहीन हैं उनको लैपटॉप या मोबाइल जो स्मार्टफोन है उसको खरीदने में छूट मिल सकती है या फिर बजट के द्वारा उनको दिया जा सकता है। कोरोना महामारी के चलते घरों में रहकर पढ़ाई करने वाले जो मजबूर स्कूली छात्र हैं, केंद्र सरकार आने वाले आम बजट में कुछ बड़ा तोहफा देने की देने के बारे में सोच रही है। फिलहाल जो जानकारी मिल रही है उसके मुताबिक बच्चों को ऑनलाइन पढ़ाई के लिए स्मार्टफोन, टैब, लैपटॉप या टेलीविज़न जैसे उपकरणों की सुविधा मुहैया कराई जा सकती है। इन दिनों सरकार का ध्यान ऑनलाइन पढ़ाई पर केंद्रित है। पहले से बारहवीं कक्षा के छात्रों के लिए सरकार ने पहले से ही नए बारह टीवी चैनल लॉन्च किए हैं, जिसके माध्यम से बच्चों को ऑनलाइन शिक्षा दी जा रही है। तो यह एक अच्छी पहल है बच्चों कि जो भी बच्चे आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं उनको यह सुविधा मिल पाएगी। अगली सूचना जो मित्रों प्राप्त हो रही है, नई नौकरियाँ तीन दिन में पता चलेंगी। सुविधा होगी। सामाजिक सुरक्षा कोड 2020 का ड्राफ्ट जारी हुआ है। इसके अंतर्गत जो आने वाले गवर्नमेंट जॉब होंगी या फिर प्राइवेट सेक्टर की जो भी जॉब होगी उसके लिए एक पोर्टल बनाया जाएगा और उस पोर्टल पर वह सारी जानकारियाँ दी जाएंगी जॉब से संबंधित, जिससे जो भी बेरोज़गार हैं उनको भटकना नहीं होगा, चाहे वो प्राइवेट हो या सरकारी नौकरियां हों, ऑनलाइन उस पर सर्च करके सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। सूचना देना होगा अनिवार्य। यदि कोई नियमित एक से ज़्यादा राज्य में नौकरी देना चाहता है तो उसे केंद्रीय करियर सेंटर पर इसकी सूचना मैनुअली या फिर डिजिटल माध्यम से देना अनिवार्य होगा। जानकारी देते देने की जो समय सीमा है, क्षेत्रीय करियर सेंटर पर परीक्षा या इंटरव्यू के आवेदन की आखिरी तिथि से पंद्रह दिन पहले और केंद्रीय करियर सेंटर पर चालीस दिन पहले सूचना देना अनिवार्य होगा। तो यह एक बहुत अच्छी खबर है मित्रों उन सभी अभ्यर्थियों के लिए जो बेरोज़गार हैं, चाहे गवर्नमेंट सेक्टर में चाहे प्राइवेट सेक्टर में जॉब की तलाश करते हैं और उनको उचित जानकारी नहीं प्राप्त हो पाती है, तो यह जो पोर्टल बन जाएगा उससे एक उचित जानकारी प्राप्त होगी और आप सभी जो भी जॉब चाहेंगे अपना मन पसंदीदा जॉब एक ही सेंटर पर, एक ही साइट पर आप देख पाएंगे और अच्छे से उसको सेलेक्ट करके आप अपनी मन पसंदीदा जॉब कर पाएंगे। अगली सूचना आ रही है इलाहाबाद विश्वविद्यालय से, बीए में प्रवेश के लिए काउंसलिंग आज से। तो बीए में जो काउंसलिंग है वो आज से शुरू हो गई है। कोरोना की वजह से जो सत्र है वो काफ़ी लेट शुरू हो रहा है और इसी क्रम में जो बीए के प्रवेश प्रक्रिया है उसमें आज से काउंसलिंग शुरू हो गई है। तो जो भी अभ्यर्थी बीए में एंट्रेंस दिए हैं, क्वालिफाई हैं और प्रवेश में हिस्सा लेना चाहते हैं, वो अपनी लिस्ट को यूनिवर्सिटी की साइट पर देखते रहें और तय समय सीमा पर जा कर के इलाहाबाद यूनिवर्सिटी अपने एडमिशन को कंफर्म कराएं। तो इस तरह से आप देखेंगे कि इलाहाबाद यूनिवर्सिटी ने बीए का एडमिशन भी प्रारंभ कर दिया है। तो इस प्रकार अगली सूचना मित्रों प्राप्त हो रही है हरियाणा टेट 2020 से। हरियाणा हरियाणा शिक्षक पात्रता परीक्षा 2 से 3 जनवरी को होगी। आज से ही आवेदन शुरू हैं। तो जो भी अभ्यर्थी हरियाणा टेट जाल डालना चाहते हैं उनके लिए यह एक अच्छी खबर है। तो आज से आवेदन कर सकते हैं और जो परीक्षा तिथि है वो अभी घोषित कर दी गई है। 2 से 3 जनवरी को ही हरियाणा टेट की जो परीक्षा है वो करा ली जाएगी। तो इन्हीं सारी सूचनाओं के साथ मित्रों आपसे पुनः निवेदन कि अगर यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और सूचना सुनने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद।